तो हेलो गाइज स्वागे था आप सभी का हमारे यूडूब चैनल में तो गाइज टोड़े आम गएंग टो टीच यू आल तो बहुत इंपोर्टेंट वर्स जो स्पोकें इंगलिज के लिए काफी जादा है अलपूल है गाइज तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस व इन और तू य अन इन आडर तू एंद इन और लाप टो टीच यू दा मिनिंग आफ बोत वोर्ट दोनों का मैं मीनिंग समझाओंगा सबसे पहले इन और बता के लिए या तो की उदेश। य आजिया या की उदेशे एंड इन और अडर दाइट का मतलब होता है ता कि तो च वो यहां मुझसे मिलने को देश आया, वो यहां आया मुझसे मिलने को देश आया, He came here in order to meet me, He came here in order to meet me, मैं पढ़ाई कर राओं एक अच्छा नागरिक बनने को देश आया, I am studying in order to become a good man, I am studying in order to become a good person, understood no? लोग पढ़ाई करते हैं नोक्री पाने को देश आया, in order to get a job, understood, तो किसी भी उदेश उसके लिए in order to करेंगे sentence में, अब मैं बाते करूंगा in order that, जिसका मतलब उता है ताकि, understood no? उसने मुझे data ताकि मैं अपनी गल्ती को शुदार सकू, He has called me in order that I might improve my mistake, understood no? मैं अंग्रेजी शीखा ताकि मैं लोगों को शीखा सकू, I learnt English in order that I might teach others, मैं बजार जा रहा हूं ताकि मैं कुछ सबजिया करेंगे सकू, I am going to market in order that I may purchase some vegetables, तो यहां पर might or make को लेकर थोड़ा confusion हुआ होगा तो मैं बताना चाहूंगा, I like to tell you one thing, कि that अगर sentence present tense में रहे तो फिर make up प्रियूग करेंगे, and if the sentence is in past tense तो फिर आप might का प्रियूग करेंगे, तो उमीद है कि आपको दोनों के बीच में जो difference है समझभाया होगा, thank you very much, अगर आपको वीडियो अच्छा लगाओ तो वीडियो को like कर दे, share करें और हमारे चैनल को subscribe करें, ताकि इसी प्रकार का वीडियो का notification आपको मिलता रहे, thank you very much for watching my channel and to subscribe my channel.